नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सहायक शिक्षकों को ठग रही हेमंत सरकार, रघुवर दास। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने एक बार फिर से हेमंत सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सरकार ने एक बार फिर से पारा शिक्षकों को ठगने का काम किया। चुनाव से पहले हेमंत सोरेन ने सहायक शिक्षकों के कई सब्ज बाग दिखाए, लेकिन सत्ता में आते ही टाल मटोल करने लगे हैं। पूर्व सीएम ने कहा है कि हेमंत सोरेन ने वादा किया था कि झारखंड में 20 वर्षों से कार्यरत सहायक शिक्षकों को भाजपा सरकार द्वारा तय वेतनमान को बढ़ाकर दिया जाएगा। साथ ही सरकार बनने के तीन माह में नया वेतनमान लागू कर दिया जाएगा, लेकिन आज तक सहायक शिक्षक इसका इंतजार कर रहे हैं। वहीं रघुवर सरकार के समय बनाई गई नियमावली में सहायक शिक्षक को बिना परीक्षा दिए सीधे रूप से बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये तक वेतनमान दिए जाने की तैयारी हो गई थी। परीक्षा पास करने के बाद सहायक शिक्षकों को तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ वाला वेतनमान मिलना था। वहीं हेमंत सोरेन ने बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ के वेतनमान के लिए सहायक आचार्यों के लिए सात घंटे की परीक्षा देना अनिवार्य कर दिया है। कोडरमा के एक स्कूल में प्रार्थना सभा के नाम पर धर्मांतरण का आरोप। कोडरमा जिला अंतर्गत तिलैया थाना क्षेत्र के कर्मा स्थित जेम्स इंग्लिश स्कूल में प्रार्थना सभा के आयोजन के दौरान स्थानीय ग्रामीणों ने जमकर हंगामा किया। ग्रामीणों का आरोप था कि यहां प्रार्थना सभा के नाम पर धर्मांतरण का खेल चल रहा है। हंगामे की सूचना पर पहुंची पुलिस ने प्राचार्य सहित चार लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। वहीं प्राचार्य ने धर्मांतरण के आरोप को सिरे से खारिज किया है। कहा है कि लोग स्वेच्छा से प्रार्थना सभा में पहुंचे थे। जानकारी के अनुसार शनिवार के स्कूल में 400 से 500 महिला पुरुष प्रार्थना सभा के लिए जुटे थे। इस बीच स्थानीय ग्रामीण पहुंचे एवं धर्मांतरण का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा करने लगे। लोगों का कहना था कि प्रार्थना सभा की आड़ में धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है। 9 व 10 जुलाई को बाबा धाम में भारी भीड़ जुटने की संभावना, पुलिस अलर्ट। राजकीय श्रावणी मेला 2023 के पहले रविवार और सोमवार को बाबा धाम में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ने की संभावना को देखते हुए जिला व पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड में है। श्रद्धालुओं की सुरक्षा व सुविधा को लेकर शनिवार को बीएड कॉलेज स्थित प्रशासनिक शिविर में संथाल परगना के डीआईजी सुदर्शन मंडल, डीसी मंजूनाथ भजंत्री और एसपी सुभाष चंद्र जाट के दंडाधिकारियों व पुलिस अफसरों के बीच संयुक्त ब्रीफिंग की और मेले की सफल संचालन को लेकर टिप्स दिए। डीआईजी ने कहा है कि मेले के दौरान श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा का बेहतर ख्याल रखा गया है, साथ ही जो कमियां हैं उस पर काम हो रहा है। उन्होंने कहा है कि सावन की पहली सोमवार को लेकर सभी पदाधिकारी, दंडाधिकारी, पुलिस बल अलर्ट मोड में रहें।
बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए पहले राउंड की काउंसलिंग शुरू। झारखंड में बीएड कॉलेज में नामांकन को लेकर प्रथम राउंड की काउंसलिंग की तारीख जारी कर दी गई है। संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार शनिवार से ही ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और चॉइस देने की अंतिम तिथि 14 जुलाई निर्धारित की गई, जबकि किसी भी प्रकार के संशोधन की तारीख 15 और 16 जुलाई है। वहीं 20 से 27 जुलाई तक अभ्यर्थियों को आवंटित सीट आवंटित पत्र निर्गत किए जाएंगे, जबकि 21 से 27 जुलाई तक अनुशासित परीक्षार्थियों के डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा और संबंधित संस्थानों में नामांकन लिया जाएगा। स्कूली शिक्षा की सुविधा लर्निंग में बिहार यूपी से झारखंड बेहतर। स्कूली शिक्षा में सुविधा और लर्निंग आउटकम के मामले में झारखंड की स्थिति पड़ोसी राज्य बिहार और उत्तर प्रदेश से बेहतर है। इसके बावजूद झारखंड की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर झारखंड 27 प्रदेशों से पीछे है। यह खुलासा भारत सरकार के शिक्षा विभाग की ओर से कराए गए परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स रिपोर्ट में हुआ है। इसमें झारखंड को 503.7 अंक मिले हैं, जबकि बिहार को चार सौ पैंसठ और उत्तर प्रदेश को 501.9 अंक मिले हैं। वहीं 21-22 की इस रिपोर्ट के अनुसार झारखंड को आकांक्षी टू ग्रेड में रखा गया। इस ग्रेड में झारखंड सहित अन्य ग्यारह राज्य हैं। इस ग्रेड में चार सौ इकसठ से 520 तक स्कोर मानक रखा गया था। झारखंड के पंद्रह जिलों में पहुंचा डेंगू। बारिश शुरू होने के साथ ही गर्मी से तो राहत मिल गई है, लेकिन मच्छरों का डंक खतरनाक होने लगा है। मच्छर जनित रोगों से बचाव के कार्य अभी पूरी तरह से शुरू भी नहीं हुए हैं, लेकिन मच्छरों ने आतंक मचाना शुरू कर दिया है। इस वर्ष जनवरी से जून तक राज्य में डेंगू के अंठावन मरीज मिल चुके हैं, जबकि विगत दिनों में जमशेदपुर में और मरीज मिले हैं। यानी राज्य में इस साल अब तक डेंगू के कुल साठ मरीज मिल चुके। बता दें, जनवरी से जून तक मिले कुल अंठावन मरीजों में सर्वाधिक अठारह मरीज पूर्वी सिंहभूम में से मिले हैं। वहीं रांची में तेरह मरीज मिल चुके हैं। डेंगू के प्रसार की गंभीरता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि बीते साल बारिश खत्म होने तक जनवरी से अक्टूबर तक के दस महीने में राज्य के बारह जिलों में महज सैंतालीस मरीज मिले थे। जमशेदपुर में मुस्लिम छात्रा ने अपनी सहेली को खिलाया प्रतिबंधित मांस। जमशेदपुर के मानगो स्थित सिबोसिस पब्लिक स्कूल में मुस्लिम छात्रा द्वारा अपनी सहेली को प्रतिबंधित मांस खिलाने का मामला प्रकाश में आया। मामले की जानकारी होने पर छात्रा के परिजन स्कूल पहुंचे और मामले की शिकायत की। मामले को तूल पकड़ता देख स्कूल प्रबंधन ने कार्रवाई करते हुए मुस्लिम छात्रा को स्कूल से निष्कासित कर दिया है। वहीं पीड़ित के स्वजन द्वारा टीसी की मांग करने पर स्कूल प्रशासन ने उन्हें भी टीसी दे दी है। इस घटना के बारे में जानकारी देते हुए पीड़ित के परिजनों ने बताया है कि उनकी बच्ची स्कूल में कक्षा चार में पढ़ती है। शुक्रवार को वह रोती हुई घर पहुंची और बताया है कि उसकी सहेली ने उसे प्रतिबंधित मांस खिला दिया है।
बच्चों की जान से खिलवाड़ कर रहे निजी स्कूल, बैटरी फटने से कई छात्र घायल। झारखंड में निजी स्कूल वैन बच्चों की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। राज्य में सुरक्षा नियमों को ताक पर रखकर इन वाहनों का संचालन हो रहा है। शनिवार को भी एक ऐसा ही मामला आया है, जहां बच्चों को लेकर जा रहे स्कूल वैन की बैटरी फट गई। घटना पोस्ट ऑफिस चौक के पास की है। वैन में माउंट कार्मेल स्कूल के 20 से अधिक बच्चे सवार थे। अचानक वैन के पिछले हिस्से में आवाज़ के साथ विस्फोट होने के बच्चे भयभीत हो गए। आनन फानन में मौजूद लोगों ने बच्चों को वैन से बाहर निकाला। चार बच्चों को हल्की चोट भी लगी है, उन्हें तत्काल अस्पताल ले जाया गया। खैरियत रही कि सभी बच्चे सुरक्षित हैं। सिंथेटिक पेड़ा से सावधान, बासुकीनाथ में 200 किलो नकली पेड़ा जब्त। राजकीय श्रावणी मेला महोत्सव में आने वाले कंवरियों अगर पेड़ा लेना चाहते हैं तो जरा सावधान रहे। बता दें, dumka के बासुकीनाथ में कई नकली पेड़े की भी दुकान है। यह खुलासा खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी के छापेमारी के दौरान नकली खोआ के पेड़ा बरामद कर हुआ है। बासुकीनाथ के प्रसादी दुकान में जांच अभियान चलाया गया। खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी अमित कुमार ने विभिन्न पेड़ा दुकान से करीब 200 किलोग्राम नकली पेड़ा जब्त कर उसे नष्ट किया है। खाद्य पदाधिकारी की स्क्रीनिंग जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा मोबाइल फूड टेस्टिंग लेबोरेटरी की प्रतिनियुक्ति की गई है। इसी क्रम में शनिवार को बासुकीनाथ स्थित विभिन्न खाद्य प्रतिष्ठानों में खाद्य सामग्रियों की जांच खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी अमित कुमार, dumka एवं साहेबगंज के दिनेश मरांडी तथा एमएफटीएल के खाद्य विश्लेषक उमेश कुमार एवं अन्य कर्मी के द्वारा की गई। आदिवासी संगठनों का बीजेपी ऑफिस घेरने का कार्यक्रम फेल। मध्य प्रदेश की घटना के विरोध में आदिवासी संगठनों के द्वारा बीजेपी प्रदेश कार्यालय के घेराव की कोशिश असफल रही। पुलिस की सख्ती के कारण आंदोलनकारियों को हरमू रोड पर लगे पुलिस बैरिकेडिंग के पास ही रुकना पड़ा। इस दौरान जमकर नारेबाजी हुई। बीजेपी प्रदेश कार्यालय के घेराव की कोशिश के दौरान हरमू मैदान में बीजेपी प्रदेश कार्यालय की ओर से आ रहे आदिवासी संगठन से जुड़े नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ पुलिस की नोकाझोंकी भी हुई है, लेकिन पुलिस की सख्ती के आगे इनकी एक नहीं चली और आंदोलनकारी बीजेपी प्रदेश कार्यालय से पहले पुलिस की बैरिकेडिंग के पास ही खड़े होकर नारेबाजी करने लगे। इस दौरान बीजेपी के खिलाफ आंदोलनकारियों ने जमकर भड़ास निकाली है। धन्यवाद।